සූරාමේරය මජ්ජපම්මා ඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। බුද්ධං।
आज शुभ शनिवार है और अगला जो शुभ शनिवार आएगा उसके बाद में हम सब मिलने वाले हैं। जो जो संगी हैं, जिन्होंने अपनी टिकटें कराई हैं, जिन्होंने अपनी बुकिंग कराई है, या जो उस समय अपनी ऑन द स्पॉट बुकिंग कराएंगे, अपना खुद का खर्चा जमा कराएंगे, वो सब यहाँ आएंगे। हमारा सन्निपात बाहुल का दिन रहेगा। शनिवार तो नहीं होगा पर सन्निपात बाहुल का दिन रहेगा 12 फरवरी सिविक सेंटर में। और ये हमारा सबसे प्रमुख काम है, मिलना, जुड़ना, जोड़ना, और आगे के लिए यहां से तैयार होके जाना, आपस में एक दूसरे की ऊर्जा बढ़ाना और फिर काम पे लग जाना। ये निरंतर निरंतर काम चलेगा और इस काम से थकना नहीं है। थकना इसलिए नहीं है कि बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि हमें जल्दी से कोई परिणाम मिल जाए, पीने के लिए झील का मीठा पानी मिल जाए, पर झील जब तक भरेगी नहीं उसमें पानी बहेगा नहीं। इसलिए अभी जो सूखी हुई झील है उसमें मेहनत करके हमें लगातार लगातार पानी भरना है और थोड़े बहुत पानी को देख के मायूस नहीं होना, घबराना नहीं, क्योंकि शुरुआत थोड़े पानी से होती है और उसके बाद फिर बारिश चारों तरफ से आनी शुरू हो जाती है घनघोर, और झील लबालब भर जाती है और वो नदी का रूप ले लेती है। और जहां तक नदी बहती है समुद्र तक, वहां तक सब लोगों को पानी देती है, लगातार चलती रहती है। ठीक वैसे ही जो हम मेहनत कर रहे हैं, ये हम सूखी हुई झील को भर रहे हैं। बुद्ध के जाने के बाद लगभग 1500 वर्षावासों तक, 1500 बरस तक हम लोगों ने उस झील का पानी पिया जिसको संघ बोला करते थे। फिर सूख गई क्योंकि हमने उसमें काम करना छोड़ दिया, मेहनत करनी छोड़ दी, इकट्ठा होना छोड़ दिया। पानी तो बरसता है पर गड्ढों में अलग-अलग रह जाता है और वहीं सूख जाता है, झील में नहीं बरसता। इसलिए दोबारा से समझ आई, दोबारा से याद आई, दोबारा से वो बात समझ में आई, तो फिर दोबारा से उस झील को हरा भरा करने के लिए हमारी मेहनत है। हो सकता है इसमें एक पीढ़ी चली जाए, हो सकता है जल्दी परिणाम आ जाए, हो सकता है साल दो साल में आ जाए। ये इस बात के ऊपर है कि हम कितना तेजी से संघ को समझा पाते हैं और समझ पाते हैं। अगर हम संघ को समझ सकते हैं तो फिर समझा भी सकते हैं, पर अगर हम संघ को समझे ही नहीं तो फिर समझा नहीं सकते, क्योंकि जो समझेगा नहीं वो समझाएगा क्या, जो जानता ही नहीं वो बताएगा क्या, जो पढ़ा ही नहीं वो पढ़ाएगा क्या। ये बात नेचुरल सी और कॉमन सी छोटी सी है। इसलिए संघ की बारीकियों को समझते रहें, सवाल जवाब करते रहें, ग्रंथ को पढ़ते रहें, और भी जानकारियाँ नेट पर हैं, इधर उधर हैं, वीडियोज में हैं, उनको लेते रहें, कैसे संघ काम करता था, कैसे संघ काम नहीं करता था। इस संघ की मार का अगर आपने नमूना देखना हो तो कल जो हमारे महापुरुष, जिनको हम गुरुजी बोलते हैं, रविदास जी, जो हमारे गुरुजी हैं, अगर आप उनका इतिहास उठा के देखेंगे तो आप ये पाएँगे कि उन्होंने जो मेहनत की बिना संघ के वो खराब हो गई, खत्म हो गई, टुकड़ों में बदल गई, गड्ढों में बदल गई। माँ की पूर्णिमा है, कल उनका जयंती है, और जयंती पे चारों तरफ ऐसे ही जयंती मनाएँगे लोग जैसे बाबा साहब Ambedkar की मनाते हैं, या जैसे बुद्ध की मनाते हैं, या जैसे कबीरदास जी की मनाते हैं, या जैसे और जो हमारे महापुरुष हैं उनकी मनाते हैं। चंदा इकट्ठा होगा, पैसा इकट्ठा होगा, शोभा यात्राएँ आएँगी, निकलेंगी, फोटो छपेंगे, लोग एक दूसरे को सरोपा भेंट करेंगे, गले में साल और दुपट्टा डालेंगे, फूल मालाएँ डालेंगे, तलवार लेके हाथ में चलेंगे, मेला निकालेंगे, और उसके बाद फिर अगले साल फिर ये काम करेंगे। इस बीच में तीन सौ चौंसठ दिन छुट्टी, बहुत लंबी लंबी छुट्टियाँ हमारे महापुरुषों को जानने वाले लोग लेते हैं, और जो उनके गुरुद्वारे हैं वो सब अलग-अलग हैं। अगर आप महापुरुष रविदास जी का पूरा इतिहास उठा के देखें और पूरी जीवनी उनकी पढ़ें या पूरा उनका काम देखें और उसको बारीकी से अध्ययन करें, तो आप ये पाएँगे कि वो परेशान थे। वो उनके जो दोहे हैं, उनके जो छंद हैं, उनकी जो लिखित में बातें हैं या जो सुनी सुनाई बातें हैं, उनमें समस्याओं का जिक्र आता है, ऊंच नीच का, जात पात का। इसका मतलब वो जात पात से और ऊंच नीच से, भेदभाव से, प्रताड़ना से, इन सब चीजों से परेशान थे, इसलिए वो ये बात बोला करते थे, इसलिए ये बात वो कहते, क्योंकि जो व्यक्ति जिससे परेशान होगा उसी का इलाज करेगा। कोई आदमी यहाँ भारत के अंदर जात पात से परेशान हो तो वो अमेरिका की जो समस्या है उस पर कोई चर्चा नहीं करेगा, उस पर कोई दोहे नहीं लिखेगा, वो वही बोलेगा, वही लिखेगा, वही काम करेगा जो उसके आसपास की परेशानियाँ हैं, जो आसपास के दुख हैं, जो आसपास की समस्या हैं, जो आसपास की सामाजिक बीमारी है। तो इस सारी समस्या से वो जूझे और इस सारी समस्या से लड़े, और लड़ने के बाद में उन्होंने एक बेगमपुरा नाम का एक ऐसा स्ट्रक्चर तैयार किया या बनाया, एक परिकल्पना ऐसी बनाई, एक प्लान ऐसा बनाया जिसके अंदर बेगमपुरा मतलब जिसमें कोई गम ना हो, और पुरा माने शहर होता है, यानी कि बिना किसी दुख दर्द का शहर बनाने की उन्होंने एक संरचना, एक परिकल्पना, एक योजना, एक प्लान दिया।
उसमें वो ये कहते हैं, जिन जिन चीजों से वो परेशान थे वो सारी चीजें उन्होंने वहाँ से गायब कर दी कि इसके अंदर जात नहीं होगी, पात नहीं होगी, सारे लोग इसमें सुखी रहेंगे, सबको खाना मिलेगा, सब बराबर होंगे, कोई किसी के ऊपर हुकूमत नहीं करेगा, कोई भेदभाव नहीं होगा, सारे सब बराबर होंगे, इसके अंदर कोई प्रधान नहीं, कोई राजा नहीं, सबको खेती बराबर, सबको जमीन बराबर, सबको काम बराबर, सबकी इज्जत बराबर, यानी समानता का संविधान पूरा का पूरा जो आज के समय है कह सकते हैं कि वो उन्होंने उसमें डाला। पर अगर आप ध्यान देंगे और अच्छी तरह से ध्यान देंगे, क्योंकि कल जयंती चर्चाएँ होंगी तो आप भी व्हाट्सएप पे चर्चा करना, अपना वीडियो वीडियो बना के चर्चा करना। जब तक तर्क नहीं करेंगे भक्तों की आँखें नहीं खुलती। भक्त चाहे हमारे हों चाहे सामने वाले के हों, भक्त भक्ति होते हैं। उन्होंने जो समस्याएँ बताई और उसका जो खाका खींचा वो क्रियान्वयन नहीं हुआ, यानी कि वो एग्जीक्यूट नहीं हुआ, कमीशन नहीं हुआ। जो उन्होंने एक प्लान बना के दिया उस प्लान पे उनके लोगों ने काम नहीं किया जो उनके भक्त थे, बस वो भक्ति में लग गए। और पूजा, जिस पूजा का उन्होंने विरोध किया और जिस पूजा के लिए उन्होंने मना किया वही उनकी पूजा शुरू कर दी। और जिस एक बेगमपुरा को उन्होंने परिकल्पना में बताया, ऐसे अलग-अलग मठ बना दिए और सारे मठ अलग-अलग हैं, सारे मठ अलग-अलग रहते हैं, अलग-अलग उनके प्रधान हैं, अलग-अलग उनके सचिव हैं, अलग-अलग उनके नेता हैं, अलग-अलग उनके संत हैं, और सारे के सारे ही अपने आप को संत गुरु रविदास जी का चेला बताते हैं। शिरोमणि संत गुरु रविदास जी के सारे सारे शिष्य हैं और सारे के सारे शिष्य अलग-अलग हैं। यहाँ तक कि उन्होंने जो अपने प्रतिद्वंदी है जो गुरुद्वारा चलाते हैं उनसे ये भी नहीं सीखा कि अगर उनकी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी एक जगह से काम करती है, एक सिस्टम से काम करती है, तो कम से कम गुरुजी के जो गुरुद्वारे हैं वो सारे एक सिस्टम से चलें और एक ही रैली हो, रैली का रेला हो। पर ऐसा भी नहीं है, सारे के सारे अलग-अलग हैं और सारे सारे अलग-अलग काम करते हैं। वो जो उन्होंने कहा कि सब लोगों को साथ-साथ रहना चाहिए और मेहनत करना चाहिए और चंदा नहीं लेना चाहिए, ऐसा कोई, मैंने काफी पढ़ा, ऐसा कोई इतिहास नहीं है कि जब शिरोमणि गुरु रविदास जी ने कोई चंदा किसी से मांगा हो या पैसा मांगा हो। वो अपना काम करते थे, जो काम उन्हें आता था, जो काम सीखा, उससे वो अपनी रोजी रोटी चलाते थे, उसी से दान पुण्य करते थे, पर चंदा नहीं मांगा। पर उनके जितने भी शिष्य हैं वो दो महीने एक महीने पहले, क्योंकि गुरु जी की जयंती आनी है तो सब चंदे की रसीदें छपा लेते हैं और रसीदें लेके चंदा काटते हैं। चंदे का धंधा हर जगह चलता है, चाहे वो कहीं भी हो। गुरु जी ने पूरी जिंदगी मेहनत की, अपने दम पे सारे काम किए, पर शिष्यों ने अपने दम पे कोई काम नहीं किया, सिर्फ उन्होंने चंदा काटा और चंदा काटने में लगे रहे। ये बातें इसलिए यहाँ बताई जा रही हैं क्योंकि गुरुजी का जो काम है वो समर्थन करता है। जो गुरुजी की जो परिकल्पना है, जो गुरुजी की जो प्लान है, जो गुरुजी का जो पूरा का पूरा बेगमपुरा है, उस पे जो काम कर रहा है वो समर्थन कर रहा है। और गुरुजी की जो परिकल्पना है और जो बुद्ध की है और जो डॉक्टर Ambedkar की है और जो कबीरदास की है, वो सारी सारी परिकल्पना एक है। और वो सारे ही सारे महापुरुष जितने भी हैं वो समण महापुरुष हैं। पर हमारे जो लोग हैं उन्होंने हमारे समण महापुरुषों को अलग अलग कर रखा है। सबकी विचारधारा एक है, सबकी परिकल्पना एक है, पर सबको अलग अलग कर रखा है, अलग अलग मठ बना रखे हैं, अलग अलग डेटों पर अलग अलग काम करते हैं और एक दूसरे के यहाँ कोई आता जाता भी है नहीं।
इससे क्या होता है कि गुरुजी की जितनी परिकल्पना थी, जो बेगमपुरा था, वो बेगमपुरा ना हो गया, गमपुरा हो गया, यानी वह गम ही गम है। आप किसी भी मठ में चले जाइए जो गुरुजी का है, किसी भी जो उनकी संस्था है उनके पास चले जाइए, वहाँ गम के अलावा आपको कुछ नहीं मिलेगा। बेगम तो सिर्फ हवा में और किताबों में है, चर्चाओं में है और भाषण में है। नाम उनसे लिखवा लो, यहाँ तक कि लोगों ने बेगमपुरा नाम के क्या क्या बना रखे हैं, पर बेगम कहीं नहीं है, सब गम ही गम है। इसलिए ये बात समण संघ को बार बार बतानी चाहिए कि गुरुजी ने चंदा नहीं लिया, समण संघ चंदा नहीं लेता। गुरुजी ने जाति पाति का विरोध किया, जाति पाति के ऊपर दो दो लिखे कि जाति को नहीं मानना है, ये ठीक है, पर सारे लोग जाति मानते हैं, पर समण संघ जाति का अभ्यास नहीं करने देता। अगर आप देखेंगे गुरुजी ने कोई पद, कोई प्रतिष्ठा, कोई मंच, कोई इस तरह की चीजें नहीं रखी, वो समण संघ में भी है। ये सारे जितने भी गुरुजी के शिष्य हैं, ये सारे मंचों पर लंबे लंबे भाषण देंगे और बड़े बड़े पद और पोस्ट लेके सारे बैठे हुए हैं, और बिना पद और पोस्ट के, चाहे वो उनके शिष्य हों, चाहे उनके भक्त हों, चाहे उनके नाम के संत हों, सारे सारे सब मठाधीश बने हुए हैं। पर समण संघ में एक सिंगल भी कहीं मठाधीश या कहीं कोई परंपरा प्रधान की या कहीं कोई इस तरह की नहीं है। तो जो काम गुरुजी ने बताया उस काम को समण संघ करता है। तो समण संघ सही मायने में गुरुजी का प्रतिनिधित्व करता है और सही मायने में उनकी जयंती मनाता है। हम कोई दिखावा नहीं करते, हम कोई ढोल नहीं पीटते कि हम गुरुजी की जयंती मना रहे हैं या हम फोटो लेकर सर पे घूम रहे हैं या सरोपा पहन रहे हैं या माला निकाल रहे हैं, पर जो उन्होंने कहा है उसको सअक्षर पालन अगर कोई कर रहा है पूरे भारत के अंदर तो समण संघ कर रहा है। इसलिए समण संघ उनकी जयंती को सही रूप में मनाता है और सही रूप में, और उन्हीं की क्या, जितने भी महापुरुष हैं उनकी सबकी एक बात है और उस सबकी एक बात को समण संघ मानता है और करता है। अगर आप थोड़ा भी ध्यान देंगे तो ये पाएंगे कि गुरुजी की हार का जो कारण है, क्योंकि बेगमपुरा बना नहीं पाए, बेगमपुरा कमीशन नहीं कर पाए, सिर्फ कह पाए, तो उसका कारण क्या रहा? अगर आप जानेंगे और देखेंगे तो पाएंगे कि पूरे दुनिया के अंदर अकेले बुद्ध ऐसे हैं जिन्होंने जो कहा वो किया भी और उसकी तैयारी भी की। बुद्ध खाली संत ही नहीं थे, वो पूरे पूरे योद्धा भी थे, वो पूरे पूरे प्लानर भी थे। उन्होंने संघ बनाया। वो जानते थे कि जब तक सेना नहीं होगी युद्ध नहीं जीत सकते, इसलिए उन्होंने धम्म सिखाने से पहले, शिक्षा देने से पहले, बुद्धत्व बताने से पहले संघ का तत्व बताया, संघ का सत बताया उन्होंने, और संघ की उन्होंने ऐसी महिमा बताई जिसको आज तक सब लोग मानते हैं और जानते हैं। इसी संघ के कारण उनकी सारी बातें पूरी दुनिया में पहुंची। पर गुरुजी के पास संघ नहीं है। अगर आप देखेंगे तो गुरुजी का कोई संघ नहीं। गुरुजी ने अपने जीते जी कोई रविदास संघ या कोई समण संघ या कोई सत्संग या कोई सोहम संघ, किस तरह का कोई संघ नहीं बनाया।
और संघ ना होने के कारण उनके जो भक्त थे वो बनते गए और टूटते गए अलग अलग होते गए, क्योंकि वो इकट्ठे रहने की जो कल्पना है, जो संघ का सिस्टम है, वो नहीं जान पाए, क्योंकि गुरुजी संत ज़्यादा थे, योद्धा कम थे। अगर संत होता है तो संत सिर्फ़ बताता है और चला जाता है, बाकी उसके भक्त करेंगे, पर जो योद्धा और संत दोनों होता है बुद्ध जैसा, वो दोनों बातों को अपने हाथ से करके जाता है। इसलिए बुद्ध को दुनिया में सबसे बड़ा योद्धा कहते हैं, सबसे बड़े संत तो हैं ही। पर गुरुजी के जो शिष्य थे, उनको एक मैसेज था कि बेगमपुरा में सबको साथ रहना है। इसलिए संघ बनाने की परिकल्पना तो उनको दी थी, पर वो साथ नहीं रहे और गुरुजी की बात नहीं मानी। इसलिए आज सारे लोग अलग अलग कष्ट में हैं। जब बाबा साहब Ambedkar की क्रांति पूरे देश में और नॉर्थ में फैलने फैलने लगी तो साथ ही साथ संतों की क्रांति भी आगे बढ़ने लगी, क्योंकि जो संतों का भाषण था, जो संतों ने कहा, वो भी काफ़ी अच्छा कहा था। पर इसका फ़ायदा ये होना चाहिए था कि बाबा साहब की वॉइस, बाबा साहब की आवाज़, बुद्ध की आवाज़, कबीर कबीर साहब की आवाज़, गुरु जी की आवाज़, ये सारी आवाज़ें एक होनी चाहिए थी। पर इनके जो अनुयायी और इनके जो शिष्य थे, वो अपने अपने मठाधीश के मालिक बन गए और उन्होंने हमारे ही जितने समाज थे, महापुरुषों की बात को नकारते हुए, तोड़ते हुए अलग अलग गुट बना लिए। संतों की बात का फ़ायदा होने की बजाय और नुकसान हो गया। आज के समय ज़्यादा हो रहा है। आज के समय इतना ज़्यादा हो रहा है कि हमारे जो उनतीस लाख टुकड़े हैं, इसमें संतों के मठों के टुकड़े भी शामिल हैं। जो अलग अलग संत हैं अलग अलग मठ बने हुए उनके टुकड़े भी शामिल हैं। इसलिए समर संघियों को बार बार ये कहना चाहिए कि आओ आके हमें बताओ कि कौन से संत पुरुष की हमारा जो समण संत पुरुष है, जो हमारा संत महापुरुष है, उसकी कौन सी बात दूसरे संत से अलग है, बताओ हमको। अगर आप अध्ययन करोगे और आप स्टडी करोगे तो शुरू से लेके और आखिर तक जितने भी समण संत हुए हैं, जितने भी समण लोग हुए हैं, जिन्होंने कुछ ना कुछ बताया, उन्होंने एक ही बात बताई, एक ही भाषा बताई, एक ही चीज़ बताई और एक ही काम बताया था। संगत करो, भजन करो। भजन करने का मतलब भी संगति करना होता है। भजन करो, संगति करो, भक्ति नहीं बताया किसी ने भी। हाथ जोड़ के आँख बंद करके बैठना किसी ने नहीं बताया। साथ साथ रहो, साधु संगत करो, संगति करनी है। ये और कीर्तन भी बताया है। कीर्तन का मतलब है प्रशंसा करनी है, यानी कि प्रसिद्धि करनी है, प्रचार करना है। कीर्तन भी बताया है। ये सारी चीज़ें सारे महापुरुषों ने खूब बताई, पर हमारे लोगों ने महापुरुषों के टुकड़े कर दिए, बात नहीं मानी। इसलिए उस समय भी परेशान रहे और अब बाबा साहब की तो हिस्ट्री आप देख ही रहे हो कि बाबा साहब के कितने टुकड़े लोगों ने कर दिए और बुद्ध के कितने टुकड़े कर दिए। ये सारे जो उनतीस लाख हमारे टुकड़े हैं, ये उस समय से लेकर आज तक हो रहे हैं। इन सबको जब तक हम सिलेंगे नहीं, जब तक एक साथ इनको लेके आएँगे नहीं, तब तक हम जीत नहीं सकते।
और हमें जीतना ज़रूरी है क्योंकि हम जीतेंगे नहीं तो हम बचेंगे नहीं, और हम बचेंगे नहीं तो कैसा मठ और कैसे गुरुजी और कैसे संत और कैसी वाणी, जीवित आदमी के लिए सारी चीज़ें हैं। मृत के लिए, लाश के लिए कोई वाणी, कोई भजन, कोई संत, कोई गुरुजी, कोई कुछ नहीं होता। जो मर गया वो मिट्टी में मिल गया, उसके लिए ना कोई भी चीज़ सब बेकार हो जाती है, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसलिए जीवित रहना जीवित रहना है तो सारे संतों की वाणियों के लिए चैलेंज करना पड़ेगा। सभी लोगों को बार बार कहना पड़ेगा कि भाई जब सारे संतों की वाणी एक है, सारे संत एक हैं, यहाँ तक कि संत शिरोमणि गुरु रविदास जी के सारे शिष्य रहे हैं और वो संतों में शिरोमणि रहे हैं, जब वो सारे संत एक साथ हो सकते हैं, एक साथ बैठ सकते हैं, तो मैं कौन सी मौत आती है? तुम कौन सा नशा करके बैठे हो? ये चंदे का धंधा और ये जो दुनिया भर की बीमारियाँ, पद पोस्ट और ये जो मंच माला माइक है, इसको छोड़ो भाई, छोड़ो। अपने संतों का अपमान करना छोड़ो। अपने संतों की सही जयंती मनानी है तो सारे संतों को, सारे महापुरुषों को, सारे लोगों को साथ लेके चलो। इसलिए हम लोग जब सन्निपात बाहुल करेंगे, यानी हम सब लोग एक साथ मिलेंगे, आएँगे, तो हम इस बीमारी से दूर जा चुके हैं। हमारे लिए सारे संतों का स्वागत है, सारे संतों की वाणी एक है, उसका स्वागत है। सारे संत समण हैं, हमारे यहाँ कोई झगड़ा नहीं है, हर तरह का व्यक्ति आ सकता है, हर तरह का व्यक्ति जा सकता है जो समण है, क्योंकि दस गोल्डन नियम में जो आता है वो सारे सारे व्यक्ति आते हैं। इसलिए हम अलग अलग संतों की बात नहीं करते। कोई हमसे कहता है कि आपने फलाने हमारे संत का फ़ोटो नहीं लगाया, तो हम कहते लगा लो भाई, कौन मना करता है, हमारे तो सारे संत हैं। वो कहता है आपने क्यों नहीं लगाया? भाई यहाँ जिसकी जो मर्ज़ी हो वो अपने संत का लगा सकता है, या छूट है, या किसी को मना नहीं है। आप संत महापुरुष का फ़ोटो लगाओ या ना लगाओ, इससे समण संघ को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। समण संघ को इससे फ़र्क पड़ता है कि संतों की फ़ोटो लगाने वाले लोग अलग अलग हैं, तो फ़ोटो लगाने का क्या फ़ायदा हुआ? तुम सर पे फ़ोटो लेके घूमो, सर पर पहनो, तुम खूब यात्रा निकालो, शोभा निकालो, कीर्तन करो, भजन करो, पर अलग अलग रहो, तो संतों की इज़्ज़त कर रहे हो या बेइज्जती कर रहे हो तो खुद देखो भाई। और हम तो संत की इज़्ज़त करते हैं, हम तो संतों की जितना काम हम करते हैं, मेरे ख्याल में पूरे भारत में कोई इस बारे में सोचता भी नहीं। तो खाली फ़ोटो लगाने से कुछ नहीं होता, पर फ़ोटो लगाने से मना भी नहीं है, परहेज भी नहीं है। किसी को अगर फ़ोटो से ही प्यार है और इकट्ठा नहीं होना तो लगा ले फ़ोटो, खुश हो ले, पर इकट्ठा तो हो जा। ये ठीक वैसे है कि दवाई खानी है आपने तो दवाई खाओ, अगर कड़वी है तो उसमें बर्फ़ी में डाल के खा लो, पर खाओ तो सही, वो कौन मना करता है। आज हमारा मिलने का दिन है, सन्निपात बाहुल है। सन्निपात बाहुल के लिए बार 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 बताया जाता है और हज़ार बार बताया जाएगा जब तक सन्निपात बाहुल पूरा एस्टाब्लिश ना हो जाए। तो इसको अपनी आदत में डाल लीजिए कि जब शनिवार हो तो संगम नमामि के साथ साथ शुभ शनिवार भी बोल दिया करें एक बार, उससे याद रहता है। कहीं लिख दिया करें कि आज शुभ शनिवार है। जब शनिवार का ज़िक्र आए तो को उसके पीछे शुभ लगा दो, आगे शुभ लगा दो और या सन्निपात बाहुल भी बोल दो तो आदत में आ जाएगा। शुभ शनिवार कहना शुरू तो करो, शुभ शनिवार कहना शुरू करोगे तो शनिवार खुद ब खुद शुभ हो जाएगा। ये चमत्कार होता है प्रचार का। प्रचार में अगर आप गाय को भैंस करना शुरू कर दो तो कुछ समय बाद भैंस को गाय और गाय को भैंस ऑटोमेटिक हो जाएगा। अगर आपको ये समझ में नहीं आता है तो मैं एक लेटेस्ट उदाहरण आपको बताता हूँ। जो तुलसीदास नाम का कोई व्यक्ति था, उसने कोई चौपाई लिखी जिसमें लिखा था कि सूल ढोर गंवार शुद्ध नारी ताड़न के अधिकारी। इस ताड़न के शब्द को बदलने की प्रक्रिया पिछले तीस साल से चल रही है और तीस साल से जब भी आप तुलसीदास के चेलों से बात करोगे तो ये कहते हैं, नहीं, ताड़न का मतलब मारना नहीं है, ताड़न का मतलब पिटाई नहीं है, ताड़न का मतलब तो जानकारी लेना है, ताड़न का मतलब तो फलाना है, यानी कि वो इसको कुछ ना कुछ बदल के बताते हैं। तीस साल से ये उनकी कवायद चल रही है जब से ये श्लोक चल रहा है, और अब ताड़न का अर्थ उन्होंने ऑफिशियली बदल दिया और बदल दिया, अब किताबों में बदला हुआ आने लगा है। तो ताड़न का अर्थ जो पहले था प्रचार में वो मारना था, पीटना था, और अब ताड़न का अर्थ पढ़ाना लिखाना समझाना हो गया। तो शब्द का अर्थ बदल दिया, और अगर इसको प्रचारित करेंगे तो ताड़न का शब्द बदल जाएगा। और अगर आप ये प्रचारित करोगे कि ताड़न का मतलब पिटाई करना होता है, मारना होता है, तो वही रहेगा, या कोई और बदलना चाहो। ऐसे ही हमारे शब्दों को बदला जाता है, पर बदला जाता प्रचार से ही है। प्रचार से ही सन्निपात बाहुल को, सन्निचर्या को मनुष्य सन्निचर्या, मनुष्य शनिवार कह के और मनुष्य चीज कह के इसको घोषित किया गया। प्रचार से इसको ठीक कर सकते हैं। इसलिए आदत में डालिए, प्रचार सीखिए। अगर आप कीर्तन करना नहीं जानते, अगर आप कीर्तन नहीं करेंगे, प्रशंसा नहीं करेंगे, प्रसिद्धि नहीं करेंगे, तो आपका कुछ भी हो आप मात खा जाएंगे। क्योंकि जो दिखता है वही चलता है, जो बार बार बताया जा, जाता है वही दिमाग में आता है। आपके दिमाग में, आपके मन में, आपके मस्तिष्क में कोई बात तभी जाएगी जब वो दिखाई देगी या बोली जाएगी, सुनाई देगी या चखी जाएगी। इसलिए आप उसको बार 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 प्रैक्टिस में लेके आइए। तो सन्निपात बाहुल का दिन होता है तो यहाँ जितने भी लोग होते हैं उस दिन कम से कम आपस में शुभ शनिवार बोलें, हैप्पी सैटरडे बोलें, शुभ शनिवार बोलें, लिखें इसको, इस पर फेसबुक पर डालें। लोग देखेंगे, लोग पूछेंगे आपसे कि ये आप शनिवार को शुभ क्यों कहते हो, तो उनको स्टोरी सुनाइए कि सन्निपात बाहुल हमारे बुद्ध के समय और बुद्ध से पहले हुआ करता था, हम लोग मिला करते थे, हमारे ही नाम पे पड़ा हुआ है, हम जो मिलते थे तभी इसको सन्निपात बाहुल से शनिवार बोला गया है। और हम अपने हथियार लेके आते थे, इकट्ठे होते थे तो ताकतवर रहते थे, इसलिए जो लोग हमसे डरते थे उनके लिए मनुष्य हो गया, और उन लोगों ने इसका मनुष्य शनिवार करके प्रचार किया। और बाद में जब हमारा संघ बिखरा तो ये मनुष्य शनिवार रह गया और शुभ शनिवार हाथ से निकल गया। इसको वापस ले आते हैं, कोई समस्या इसके अंदर है नहीं। वहां जो जितने भी लोग आ रहे हैं गाजियाबाद के अंदर, उसके अंदर सिविक सेंटर के अंदर जो आ रहे हैं दिल्ली में, नई दिल्ली में बारह तारीख को, तो नौ तारीख तक ही सिर्फ पैसे ऑनलाइन जमा कराएं अपने खर्चे के।
नौ तारीख से बाद में ना जमा कराएँ, क्योंकि नौ तारीख के बाद में हिसाब नहीं होगा। नौ तारीख के बाद में जो लोग आना चाहें, उनका पैसा कैश वहाँ जमा करा दें, क्योंकि नौ तारीख के बाद में आपकी एंट्री वहाँ मैच नहीं करेगी तो फिर दिक्कत आएगी, क्योंकि सारे लोग काम में लगे लगे हुए हैं, वो बैंक जा नहीं पाएँगे, वहाँ से नंबर आ नहीं पाएगा, नाम आ नहीं पाएँगे, आप कर नहीं पाओगे तो किसी का वहाँ पे नहीं मिलेगा, मिस होगा तो फिर दिक्कत आएगी। इसलिए जितने भी लोग हैं या तो ऑनलाइन अपना सारा पैसा जमा करा दें नौ तारीख से पहले, नौ के बाद में फिर कैश में पैसा लें। जितने भी लोग वहाँ आ रहे हैं, वहाँ सारी जो व्यवस्था है वो बहुत बढ़िया है, सब चीज़ें, सारी टीमें अपना अपना काम कर रही हैं, काम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। एक नई बात और होने जा रही है, एक नई बात ये होने जा रही है कि एक शपथ है जो समण लोगों की शपथ है, यानी कि जो संघ को समझ चुके हैं और जिन्होंने जीवन पर्यंत अपना संघ में सेवा देने का निर्णय कर लिया है, वो लोग एक शपथ लेंगे। शपथ बोलते हैं इसको, शय नहीं होता, शपथ होता है। तो शपथ लेंगे। ये शपथ पहले भी चला करती थी समण में, ये बुद्ध ने भी शपथ ली थी, उस समय की शपथ और थी <coughs> जो नियम बताए जाते थे, ये लगभग सिमिलर है जो यहाँ यहाँ भी होगी। मैं पढ़ के आपको सुना देता हूँ, वैसे आपके व्हाट्सएप पे आ जाएगी। जितने भी सक्रिय स्पोक हैं और जितने भी स्पोक हैं जो तन और मन से पूरी तरह से इसमें लग गए हैं, काम कर रहे हैं, सिर्फ वही लोग इस शपथ को लेंगे। जो अभी संगी नहीं हुए हैं, जो दस गोल्डन नियम नहीं जानते हैं या जो संघ में नहीं आए हैं, उनके लिए ये शपथ नहीं होगी और इसका रिटर्न में भी रिकॉर्ड रहेगा। जो शपथ लेंगे वो बाकायदा अपना हस्ताक्षर करके डॉक्यूमेंट को जमा भी कराएँगे। तो ये जो शपथ है मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। जो जो हमारे संगी हैं वो सब उनको मिलेगी और उस समय ये दी जाएगी। वहां पर पहले ही सारे वॉलंटियर जितने भी हैं वो सब काम को करेंगे। तो ये शपथ इस प्रकार है, समण शपथ। अहंग, अहंग माने मैं, तो जो शपथ लेगा उसका नाम आएगा, जैसे मेरा नाम है Sudhir Raj Singh. फिर आएगा समण, अहंग Sudhir Raj Singh समण, आदिम निवासिक भारत महाभारत नामक भूभाग का। आदिम माने प्रथम, सबसे पहला, निवासिक मतलब रहने वाला, भारत महाभारत जो आज का नाम है भूभाग का। दुनिया में बहुत सारे भूभाग हैं, पर हम भारत महाभारत नामक भूभाग में रहते हैं। अपने महापुरुषों के अनुरूप, यानी जैसे हम हमारे महापुरुषों ने कहा, यानी महापुरुषों की तरह, अपने पुरातन महापथ संघ को, अपने सबसे पुराने महान पथ वाले, महान मार्ग वाले संघ को, जो महायस, महायस का मतलब है जिसका यश महान है, सबसे बड़ा, महागण, गण माने होता है जहां लोग इकट्ठे होते हैं उसको गण बोलते हैं। महागण का मतलब है ज्यादा लोगों का गण। और फिर आता है महाकाय, यानी ऐसे जो गण हैं उनसे जो काया बनती है पूरी, ऐसी महाकाया। और महासत, महासत का मतलब है कि संघ के अंदर राग द्वेष नहीं होता, यानी कि यहाँ पद, पोस्ट, मंच, माला, लाइक, पैसा वैसा ये सब नहीं होता, राग द्वेष से मुक्त है।
महाबल यानी जिसका बल सबसे बड़ा होता है, से परिपूर्ण यानी कि इससे पूरी तरह से भरा हुआ संपूर्ण है, ऐसे महासंघ को अपना परिपूर्ण जीवन यानी ऐसे महासंघ को मैं अपना पूरा जीवन मन तन के साथ, इसमें धन नहीं है, यानी मन के साथ पहले मन है फिर तन है, यानी मन भी देता हूं और तन भी देता हूं के साथ संपन्न संपन्न करती हूं, करता हूं, यानी पूरी तरह से अर्पण करता हूं, यानी उसकी तरफ पूरा ध्यान देता हूं, अर्पण करता हूं या करती हूं। मैं जीवन पर्यंत तक, यानी मैं Sudhir Raj Singh जीवन पर्यंत तक, जीवन पूरे जीवन तक अपने महाश्रमण संघ के आदेशों का क्रिया व पालन करूंगी, करूंगा। क्रिया का मतलब है कि काम करना है, क्रिया, और पालन का मतलब है कि पालना है, संरक्षण करना है, यानी संघ को बचाना भी है और संघ के आदेश पे क्रिया भी करनी है, काम भी करना है। जो आदेश संघं शरणं गच्छामि का, साधु संगत करने का, भजन करने का, सच सतनाम रूप की संगति करने का, ऑर्गेनाइज रहने का, संग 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 रहने का मुझे मेरे पूर्व महाश्रमणों ने दिया। यानी कि बुद्ध ने कहा संघं शरणं गच्छामि, साधु संतों ने कहा कि आपने संगत करनी है, भजन करनी है, सच नाम रूप की संगति करनी है। ये सारे संतों ने लगभग ऐसा कहा है। डॉक्टर Ambedkar ने कहा है ऑर्गेनाइज रहने का, और माँ बाप कहते हैं संग संग रहो, संग संग रहो। ऐसे जो हमारे पुराने महाश्रमण हैं उन्होंने हमें यह आदेश दिया है। मैं उस आदेश का क्रिया में पालन करूंगी, करूंगा, यानी कि मैं उस संग संग रहने के, संग में रहने के, संगति करने के, भजन में रहने के, ऑर्गेनाइज रहने के, संग शरण गच्छामि के उस आदेश का पालन करूंगी या करूंगा, और क्रिया भी करूंगा, यानी कि उसका संरक्षण भी करूंगा, उसको प्रोटेक्ट भी करूंगा और उस पर काम भी करूंगा। आज के बाद से पुनः मेरा संघ ही मेरा कुटुंब है। इस शपथ के बाद, ये शपथ वहां होगी, इस शपथ के बाद से जो मेरा घर है वो संघ है। पच्चेक समण यानी प्रत्येक समण समणा समणी मेरे कुटुंब के सदस्य हैं। सदस्य का मतलब होता है रास्ता दिखाने वाले, दर्शन कराने वाले, यानी कि जितने भी कुटुंब में मेरे समणा समणी हैं वो सारे सारे मुझे रास्ता बताने वाले हैं, गाइड करने वाले हैं। मेरे इस संघ कम से, यानी मेरे जो संघ में ये काम कर रहा हूं, सांघिक काम इकट्ठा होने का, मेरे इस संघ कम से मेरा संघ पुनः वही उच्चित गहन करे, यानी मेरा संघ वही, उच्चत का मतलब है ऊंचाई और गहन का मतलब है ग्रहण करे, यानी कि मैं जो संघ में काम कर रहा हूं तो जो पुराना संघ की ऊंचाई थी वही ग्रहण करे।
जो बुद्ध से पहले, बुद्ध के समय और बुद्ध के लगभग 1500 बरस तक रहा, यानी कि वो ऊंचाई जो बुद्ध से पहले थी, बुद्ध के समय थी और बुद्ध के बाद 1500 साल तक रही, वही ग्रहण करे। मेरे इस संघ कम से, यानी इस मेरे संघ के काम से पुनः पिय दस्सु, प्रिय दस्सी को पिय दस्सु पाली बोलते हैं, पिय दस्सु धम्म चक वधवंतु, यानी धर्म धम्म चक वर्धन वंतु सम्राट अशोक, सम्राट अशोक, सम्राट का मतलब है सम्राट अशोक, महान जैसा राजकाज आवे, यानी मैं जो संघ में ये इकट्ठा होने का काम कर रहा हूं, इस मेरे उससे जो हमारा पुराना राजा था, जो धम्मचक वधवंतु था, प्रियदर्शी था, वैसा ही जो राजकाज वो चलाता था वैसा ही राजकाज आए। हमें सम्राट अशोक नहीं चाहिए, हमें सम्राट अशोक जैसा राजकाज चाहिए। और भारत को पुनः सभ्यता के लिए, यानी भारत को पुनः यानी फिर सभ्यता माने हमेशा के लिए सम्मा संवैधानिक महाभारत बनावे, यानी जैसा पहले सम्मा संवैधानिक महाभारत था वैसा ही बनावे। साधु साधु साधु, संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। ये शपथ वहां पर होगी जो समण संघी अब तक बहुत काम कर चुके हैं, सबसे पहले वो लेंगे। जो अभी समण संघ में नहीं आए हैं या जो काम नहीं कर रहे हैं वो देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे। इसलिए जितने भी स्पोक बन चुके हैं उनके लिए ये सारी शपथ होगी। सारे स्पोक जितने भी हैं वो अपनी तैयारी कर लें, इसको अच्छी तरह पढ़ लें, वहां ये एक सामूहिक रूप में पढ़ी जाएगी। उसके बाद में जितने भी जहां जहां भी कार्यक्रम लगेंगे वहां वहां जो भी स्पोक बनेगा तो वो स्पोक बाद में बनेगा, पहले वो सारे नियम पढ़ेगा, जानेगा, उसके बाद में फिर ये शपथ लेगा। एक बार शपथ ले लेगा तो वो जीवन भर के लिए बाउंड हो जाएगा। इसमें किसी भी हालत में कोई ऐसा रास्ता नहीं है कि शपथ लेके और कोई संगी ये कहे कि अब मैं शपथ लेने के बाद में काम नहीं करूंगा। शपथ वही लोग लेंगे जो अपना जीवन इसमें देंगे। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने ये वादा किया हुआ है कि वो समण संघ में अपना जीवन देंगे, उनके लिए ये सारी शपथ है। तो वहां और भी चीजें होंगी, क्योंकि बाहर से भी और बहुत सारे लोग आ रहे हैं और बहुत बहुत बढ़िया बातें होंगी, पूरा परिवार वहां मिलेगा, सारी तैयारी चल रही है, आप अपनी तैयारी करें। और ये जो हमारा संघ है, इस संघ को दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की से बढ़ाएं, क्योंकि झील जितनी जल्दी भरेगी नदी उतनी जल्दी बहेगी, ये सिद्धांत होता है। कोई यहाँ आए और बोल के चला जाए कि छह महीने में ऐसा चमत्कार होगा, दो साल में ऐसा होगा, ऐसा कुछ नहीं होता। चमत्कार एक दिन में भी हो सकता है कि बादल फटा और झील भर गई, और चमत्कार हजार साल में नहीं हो सकता कि बादल बरसा ही नहीं तो झील में जो थोड़ा बहुत पानी है वो भी सूख साख जाता है। यानी कि अगर ज्यादा मेहनत नहीं करेंगे तो ये थोड़े बहुत लोग भी भाग जाएंगे या ये मायूस हो जाएंगे या परेशान हो जाएंगे। ये प्राकृतिक नियम है, इन नियमों को मानना चाहिए, इनको सैल्यूट करना चाहिए, इनको सलाम करना चाहिए। इसलिए हमें तेजी से काम करना चाहिए। कोशिश ये करनी चाहिए कि हम बादल फाड़ दें और इतनी बारिश कर दें कि झील हमारी फौरन भर जाए, और अगर नहीं होता है तो हम लगातार तो बरसते ही रहें, क्योंकि लगातार बरसते रहेंगे तो सूखा खत्म हो जाएगा।
और झील भरेगी तो पानी आएगा, मीठा पानी आएगा तो हमारे बच्चों की सबकी प्यास बुझेगी। मेरे शब्दों में अगर किसी को कोई आहत हुई हो तो मैं संघ से माफ़ी माँगता हूँ। संघ मुझे माफ़ माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। जुड़ेंगे जीतेंगे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नम नमामि। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।